The last of us. जी हाँ, इस शो का मैं बहुत पहले रिव्यू करने वाला था, लेकिन किसी किन्हीं कारणों की वजह से मैं नहीं कर पाया, मैं बहुत बिज़ी था। लेकिन दोस्तों ये शो जो है ना, ये शो आप कह सकते हैं कि बहुत दिनों के बाद ये एक ऐसा शो आया है जो आपको गेम ऑफ थ्रोन्स की तरह ही फेमस हुआ और उसकी तरह ही इसका जो पहला सीज़न है, हालांकि गेम ऑफ थ्रोन्स के पहले सीज़न को लोगों ने, गेम ऑफ थ्रोन्स को लोगों ने तीन सीज़न के बाद पसंद करना शुरू किया था, लेकिन इस शो का जो पहला सीज़न है और पहला एपिसोड है, इनफैक्ट ये शो का इंतज़ार लोग बहुत दिनों से कर रहे थे और यकीन मानिए कि इसने बिल्कुल उम्मीदों पर पानी नहीं फेरा और बहुत ही अच्छा एग्जीक्यूट किया गया इस शो को, बहुत ही अच्छी शो है ये। और अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो आप jiocinema पर इस शो को हिंदी, इंग्लिश, तमिल, तेलुगु, बंगाली, मराठी सब में देख सकते हैं। Last of Us वैसे तो एडप्टेशन है एक video game की, जो video game the last of us के नाम से ही मार्केट में अवेलेबल है या प्ले स्टेशन पर खेले जाते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इस शो का जो कॉन्सेप्ट है वो बहुत ही ज़्यादा रियलिस्टिक भी है, क्योंकि इसमें दिखाया गया है कि किस तरह से एक इंसान सच में ज़ॉम्बी बन सकता है। जी हाँ, ये हमारे वर्ल्ड में भी बन सकता है, क्योंकि कॉर्डिसेप्स नाम का एक फंगस, जो कि एक फंगस है, और वो मरे हुए इंसान यानी कि मरे हुए इंसेक्ट या इंसानों के ऊपर उसके दिमाग पर कब्ज़ा कर लेता है। और इसके कई सारे वीडियोस आप यूट्यूब वगैरह पर देख सकते हैं कॉर्डिसेप्स फंगस के, किस तरह से एक मरी हुई चींटी को भी ज़िंदा कर देता है और उसके दिमाग पर अपना कब्ज़ा कर लेता है, और फिर वो शरीर सिर्फ उसका एक हथियार बन जाता है, उसके दिमाग पर उसका कब्ज़ा रहता है। और इसी तरह से वो इस शो में भी ज़ॉम्बी बना देता है इंसानों को। हालांकि इस शो में जो ज़ॉम्बीज़ हैं वो आम ज़ॉम्बी की तरह नहीं है, ये ज़ॉम्बी पहले क्लिकर्स बनते हैं, यानी कि जैसे आ, कहते हैं कि शुरुआती दौर में पहले इन्फेक्टेड होते हैं, फिर क्लिकर बनते हैं, फिर ज़ॉम्बी बनते हैं। तो इस तरह से अगर देखें तो ये कहानी है Joel और Ellie की। Joel जहां अपना सब कुछ खो चुका है और कहीं काम करता है ये post-apocalyptic वर्ल्ड में, और Ellie यानी कि जो अपने माँ बाप को खो चुकी है, एक अनाथ है। Joel और Ellie दोनों मिलते हैं। Joel का किरदार निभाया है Pedro Pascal ने, जो काफ़ी फेमस एक्टर हैं दोस्तों। इन्होंने मैंडलोरियन का रोल प्ले किया था द मैंडलोरियन में, और Ellie ने भी काफ़ी अच्छा रोल प्ले किया है, काफ़ी क्यूट लग रही हैं।
तो ये दोनों, हालांकि एली को आपने देखा होगा गेम ऑफ थ्रोन्स में। गेम ऑफ थ्रोन्स में जो छोटी सी एक बच्ची रहती है आर्या स्टार्क के साथ, उन्होंने ही एली का रोल प्ले किया है। किन्हीं कारणों से किस्मत इन दोनों को मिलाती है, होता है ज़िंदगी बचाने और अपनों को खोजने का दौर चालू होता है। क्या इसमें ये सफल हो पाते हैं या नहीं, यही हमें दिखाया गया इस शो के अंदर। काफ़ी ज़्यादा इमोशनल है शो लास्ट में आकर थोड़ा सा सीज़न वन के, जहां एली काफ़ी मुसीबत में फंस जाती है, Joel उसे प्रोटेक्ट करता है। मैं कोई स्पॉइलर नहीं देना चाहता हूं, लेकिन ये शो आप देखें, ज़रूर देखें और कई सारे ऐसे मोमेंट्स हैं जो आपको झकझोर के रख देंगे। इस शो को IMDb पर मिला है 8.8 आउट ऑफ 10, लेकिन मैं इस शो को देता हूँ 9 आउट ऑफ 10। काफ़ी अच्छा बनाया दोस्तों। और इस शो का जो सीज़न टू है वो सम अराउंड 2025 के फर्स्ट क्वार्टर यानी कि पहले चार महीने के अंदर ही ड्रॉप होने वाला है HBO पर और इंडिया में jiocinema पर। ये शो आप ज़रूर देखें, आपको बहुत ही ज़्यादा मज़ा आने वाला है। और तब तक के लिए गुड बाय, अगले रिव्यू तक के लिए। और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और जो बेल आइकन है उसको ज़रूर प्रेस करें। Thank.